Welcome back, नमस्कार, राम राम, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel talkies talk with Gautam में। आज हम बात करने वाले हैं JOLT नाम की एक मूवी के बारे में। एक घंटे इकतीस मिनट के आसपास का समय आपको इसको देखने के लिए देना पड़ता है, लेकिन क्या ये मूवी आप लोगों के लिए एंटरटेनमेंट देती है या नहीं, ये सब जानेंगे इस वीडियो में आगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहें। बात कर लेते हैं JOLT नाम की इस मूवी के बारे में, जिसको कि आप Prime Videos पर देख सकते हैं। मूवी मुझे ठीक ठाक लगी है। एडल्ट कंटेंट की मात्रा बहुत कम है, यानी कि अगर आप लोग अपनी फैमिली के साथ बैठ करके देखना चाहते हैं तो इसे अकेले में बैठकर ही देखें, फैमिली के साथ बैठ करके ना देखें। इक्का दुक्का सीन्स ऐसे हैं जो आपको ऑफेंड कर सकते हैं, जो फैमिली के साथ बैठ करके देखने लायक नहीं है। अदरवाइज पूरी मूवी काफ़ी साफ सुथरी है, ठीक ठाक एक्शन से भरपूर है। ऐसी बात भी नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा एक्शन सीन्स देखने को मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको एक ऐसी मूवी देखनी है जिसकी समय सीमा ज़्यादा ना हो, जो कम समय में ख़त्म भी हो जाए, जिसकी कहानी आपको इंटरेस्टिंग भी लगे और एक्शन भी उसमें ठीक ठाक मात्रा में हो, तो आप इस मूवी के लिए एक बार के लिए जा सकते हैं। IMDb पर इस मूवी को मिला है 5.5 आउट ऑफ 10। और बात कर लेते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट के बारे में। केट बेकिनसेल ने इस मूवी में रोल निभाया है लिंडी का। इसके अलावा जय कटनी आपको देखने को मिलते हैं जस्टिन के कैरेक्टर में। ये दो मुख्य कलाकार हैं जो इस मूवी में आपको थ्रू आउट देखने को मिलते हैं। दरअसल कहानी है ये लिंडी नाम के पात्र के बारे में। लिंडी एक ऐसी लड़की है जिसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाती। जब भी, भी उसे गुस्सा आता है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा हिंसक हो जाती है। अगर कोई उसके सामने बैठ करके खाना भी खा रहा है और बात कर रहा है तो वो इस चीज़ से भी ऑफेंड हो जाती है और हिंसा पर उतर जाती है। लिंडी एक बार में बाउंसर का काम कर रही है, ऐसी कुछ उसकी जिंदगी चल रही है। उसकी जिंदगी में प्यार नाम की कोई चीज़ नहीं है, ना कोई उसका बॉयफ्रेंड है, ना वो कभी रिलेशनशिप में रहना चाहती है। ये कुछ उसकी कहानी दिखाई गई है। लिंडी का पात्र निभाने वाली केट बेकिनसेल काफ़ी अच्छी लगी है लिंडी के रोल में। मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा है उनका ये कैरेक्टर। इस कैरेक्टर को काफ़ी सारी डेप्थ भी दी गई है, आप स्टार्टिंग से लिंडी के साथ जुड़ जाते हैं। लेकिन बात करें जस्टिन नाम के कैरेक्टर के बारे में, तो उस कैरेक्टर के बारे में आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं होता। वो अचानक से लिंडी की ज़िंदगी में आता है। जस्टिन जब लिंडी की ज़िंदगी में आता है तो लिंडी की ज़िंदगी में प्यार की बहार आ जाती है। वो अपनी पुरानी आदतों को छोड़ देती है, यानी कि वो गुस्सा करना कम कर देती है, बेहद कम कर देती है। पूरी मूवी के दौरान आप देखने को मिलते हैं कि भैया लिंडी ने एक डिवाइस अपने शरीर पर पहना हुआ है। जब भी लिंडी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है तो उस डिवाइस में लगा हुआ एक स्विच दबाती है। उस स्विच के दबाने से वो डिवाइस एक्टिवेट हो जाता है, लिंडी को एक झटका लगता है और उसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए शांत हो जाता है। लिंडी पूरी मूवी के दौरान वो डिवाइस पहने रहती है। मूवी में आगे जाकर के आप देखते हैं कि दो तीन दिन की मुलाकात में लिंडी जस्टिन के प्यार में पड़ जाती है। लिंडी को जस्टिन अपने घर भी बुलाता है, खाने पे बुलाता है, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि भैया जस्टिन की हो चुकी है मौत। यहीं से बदल जाती है कहानी। लिंडी निकल पड़ती है उन लोगों से बदला लेने के लिए जिन्होंने जस्टिन को मारा है, और यहीं से शुरू होता है एक्शन, जो कि आपको मूवी के क्लाइमैक्स तक देखने को मिलता है। मूवी की अगर बात करें तो मुझे मूवी ठीक ठाक लगी है और अगर मैं इस मूवी को रेट करना चाहूँ तो मैं इस मूवी को देना चाहता हूँ पाँच में से ढाई अंक। एक्शन के मामले में ये उतनी ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी में नहीं आएगी सभी लोगों के, लेकिन हाँ, अगर आप एक ठीक ठाक एक्शन मूवी देखना चाहते हैं जिसमें कि एक फीमेल कैरेक्टर को काफी अच्छी मात्रा में एक्शन करते हुए दिखाया गया हो, तो इस मूवी के लिए आप एक बार के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। ज्यादा बड़ी वैसे ये मूवी है भी नहीं। जिन लोगों को ड्रामा पसंद है, सस्पेंस थ्रिलर पसंद है या कॉमेडी पसंद है, वो इस मूवी से डेफिनेटली दूर रहें। जो सिर्फ एक्शन मूवीज देखना पसंद करते हैं, एक ठीक ठाक एक्शन मूवी है ये, तो अगर आपको एक ठीक ठाक एक्शन मूवी देखना पसंद है तो आप इस मूवी के लिए एक बार के लिए जा सकते हैं। तो ये था हमारा इस मूवी के लिए रिव्यू। और अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहें। और जिन भी मूवीज का, वेब सीरीज का आप लोग रिव्यू जानना चाहते हैं उसके बारे में मेरे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक के लिए राम राम, वंदे मातरम।